Hello friends hello friends actually मेरा जो लाइफ है वो बहुत अलग है मतलब ऑलमोस्ट फ़र्स्ट टू टेंथ स्टैंडर्ड में हॉस्टल में रहा हूँ बोर्डिंग स्कूल में रहा हूँ। तो वहाँ अलग लाइफ था, एक मॉडर्न लाइफ स्टाइल था मेरा। बहुत ही अलग जीवन था। आ, मैं कोई साधु नहीं हूँ, ना ना महाराज हूँ, ना कोई संत हूँ। मैं एक नॉर्मल इंसान हूँ मतलब। लेकिन अगर आप मेरे पो, पोस्ट देखेंगे तो आप देखेंगे कि रोज़ कुछ ना कुछ मैं ऐसा धार्मिक पोस्ट करता हूँ मतलब। हिंदू धर्म इतना पवित्र है कि एक जन्म हमें कम पड़ जाएगा मतलब अगर हम पूरी तरह से समझ समझने की कोशिश भी करेंगे तो एक जन्म में नहीं नहीं समझ पाएँगे। हमें बहुत जन्म लेना पड़ेगा हिंदू धर्म को समझने के लिए। वेद, पुराण, शास्त्र, हर हर दिन हिंदू धर्म का महत्व होता है। अगर आप देखेंगे, अगर आप पंचांग में देखेंगे तो हर दिन भगवान की जयंती होती है, हर दिन देवी देवताओं की जयंती होती है। और मेरा बचपन से ही मतलब कोशिश रही है मतलब जैसे जैसे मतलब एक बड़े होते गए तो एक कोशिश रही है कि हिंदू धर्म को समझना। मतलब मैं रोज़ कोशिश करता हूँ कुछ न कुछ नया सीखने का, कुछ न कुछ नया समझने का। तो मेरा शुरू से ही, शुरू से लेकर अब तक एक ही प्रयास है कि मतलब हिंदू धर्म के जो हम कहते हैं फेस्टिवल मतलब पूरे साल में कितने फेस्टिवल होते हैं ये जानने की कोशिश करना देवी देवताओं की जयंती के बारे में जानने की कोशिश करना, देवी देवताओं के किस देवी देवताओं का कौन से दिन कौन सा महत्व है। तो मैं बहुत कोशिश करता हूँ, बहुत मैंने अपनी पूरी ज़िंदगी ऑलमोस्ट मैं अब फोर्टी थ्री इयर्स का हूँ, मैंने पूरी लाइफ हिंदू देवी देवताओं के बारे में मतलब बहुत मैंने बहुत ज़्यादा स्टडी किया है और मैं रोज़ पोस्ट करता हूँ, जैसे ही मुझे पता पता चलता है मैं बहुत ज़्यादा स्टडी करता हूँ कि कौन से देवी देवताओं का कब जयंती है, कौन से देवी देवताओं का क्या महत्व है। तो सबसे पहले मैं ये कहना चाहूँगा कि मैं एक नॉर्मल इंसान हूँ, मैं कोई संत साधु नहीं हूँ, लेकिन मेरा कोशिश यही होता है कि हिंदू देवी देवताओं की जो फेस्टिवल्स है, सारे के सारे फेस्टिवल्स को मैं स्टडी करता हूँ और उस, उसे स्टडी करने के बाद बहुत ज़्यादा मतलब मैं ये करता हूँ, उसके बारे में इंफॉर्मेशन, ज़्यादा से ज़्यादा इंफॉर्मेशन सर्च करने की कोशिश करता हूँ और पोस्ट करता हूँ। ज़्यादा से ज़्यादा हिंदू धर्म के त्योहारों के, हिंदू देवी देवताओं, वेद, पुराण, शास्त्र के बहुत ज़्यादा से ज़्यादा स्टडी कर कर पोस्ट करने की कोशिश करता हूँ। मेरी मतलब मेरा जन्म ही हुआ है हिंदू धर्म में तो मुझे इतना ज़्यादा गर्व फील होता है, इतना ज़्यादा प्राउड फील होता है हिंदू होने के लिए, हिंदू होने पर। और मेरी कोशिश पूरी ज़िंदगी मतलब अब मैं फोर्टी टू इयर्स का हो सकता हूँ, मैं हंड्रेड इयर्स का हो जाऊँगा कुछ साल तक। तो फोर्टी टू साल से लेकर हंड्रेड ईयर तक मैं हर रोज़ कोशिश करूँगा हिंदू देवी देवताओं के बारे में जानने की, उनके फेस्टिवल्स पोस्ट करते ही रहूँगा। ये पोस्ट मेरा कभी बंद नहीं होगा, ये शुरू कंटिन्यूस चलता ही रहेगा। मतलब मैं बहुत ज़्यादा कोशिश करता हूँ कुछ ना कुछ नया सीखने के, कुछ नया सीखने के बारे में और मेरे पोस्ट कंटिन्यूस होते रहेंगे इस तरह से। जय हिंद, जय भारत।